So hello everyone, so legendary physics by Nawaz के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म में आप सबका स्वागत है गाइस। सो, आज हम लोग एक छोटा सा वीडियो लेकर के आ गए हैं जो आपका अभी जो एग्जाम होने वाला है, यानी कि जो CBSE 2023 में जो आपका पेपर होने वाला है फिजिक्स का, है ना, उसमें आपको जो आपका जो पार्ट टू बुक है फिजिक्स का, जिसमें ray optics, wave optics, dual nature of matter and radiation, nuclei, semiconductor, ये सब चैप्टर है, एटम है। तो इन सब इन सब के ऊपर कुछ हम टॉपिक्स आपको बताने वाले हैं जो इंपॉर्टेंट, जो आप एकदम हंड्रेड परसेंट करके जाइए। छोटा सा वीडियो है, हम यहाँ पर कुछ लिख भी देंगे, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, एक दो टॉपिक्स लिख भी देंगे कि मतलब जो एकदम हंड्रेड परसेंट है, मतलब कि जो आता ही आता है। मतलब ऐसा नहीं कि हम यहाँ, और हाँ, जो टॉपिक्स हम यहाँ पर लिखेंगे उसका हंड्रेड परसेंट हम यहाँ पर आपको गारंटी दे रहे हैं कि वो टॉपिक से क्वेश्चन आता ही आता है, क्योंकि हर बार CBSE ये करता है, मतलब कन्फर्म है कि उससे क्वेश्चन देगा ही देगा। देखिए, ऐसा नहीं कि क्वेश्चन पेपर बहुत हार्ड रहता है, क्वेश्चन पेपर बहुत टफ आता है, ऐसा नहीं कि बहुत हार्ड आता है क्वेश्चन पेपर। अच्छा, मेरा जो ये चैनल है इसमें आपका बहुत सारा चैप्टर्स अभी रिसेंटली कवर किया हुआ है, जैसे कि न्यूमेरिकल्स वाला आप देख सकते हैं पार्ट, मतलब at the end of the lecture हम लेक्चर सारा अपलोडेड है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं कि इसका एटम का वीडियो, एटम का सारा लेक्चर्स अवेलेबल है, वेव ऑप्टिक्स का सारा लेक्चर्स अवेलेबल है। टॉपिक सर्च कीजिएगा, Legendary classes डालिएगा तो आ जाएगा आपका, है ना। और टॉपिक टॉपिक का नाम डालिएगा और साथ में Legendary classes अटैच कीजिएगा तो आपको मिल जाएगा। खास बात यह है ना वीडियोस का, खास बात यह है कि जो CBSE का सिलेबस है उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम वीडियोस बनाया गया है। अच्छा ठीक है, और आपको एटम के ऊपर भी मिल जाएगा सारा लेक्चर्स, न्यूक्लियाई का भी सारा वीडियो अवेलेबल है, सेमीकंडक्टर का भी सारा वीडियो अवेलेबल है। अगर आप चाहें तो सेमीकंडक्टर वाला पार्ट देख सकते हैं, सेमीकंडक्टर अभी हम अपलोड कर रहे हैं और सेमीकंडक्टर से गिफ्टेड है, मतलब मार्क्स जो है वो कंफर्म है, मतलब आएगा ही आएगा। सेमीकंडक्टर तो आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए और न्यूक्लियाई भी नहीं छोड़ना चाहिए। मतलब ये जो पार्ट टू वाला जितने चैप्टर्स है, रे ऑप्टिक्स, वेव ऑप्टिक्स तो थोड़ा लंबा है, लेकिन हम उससे अभी कुछ ऐसा गारंटीड क्वेश्चन बनाएंगे। अगर आप नहीं भी पढ़े हैं तो गारंटीड क्वेश्चन बता रहे हैं, वो कर लीजिए तो एकदम मतलब आपका काम हंड्रेड परसेंट होता है। गारंटीड क्वेश्चन मतलब जो आना ही आना है। बाकी तो पार्ट वन से अब अब ये जो वीडियो है ये पार्ट टू बुक के लिए है। पार्ट वन के लिए वीडियो हम अगला पार्ट पार्ट वन के लिए आप कमेंट कीजिए तो पार्ट वन का भी हम एक वीडियो बना ही देंगे एग्जाम से पहले। और जितना हम टॉपिक्स बता रहे हैं उसको एकदम कंफर्म तो करना ही करना आपको हंड्रेड परसेंट है। फिर बाकी आप अपना देख लीजिए कौन सा क्या है। और बहुत लोग को ये भी डाउट होता है कि सर न्यूमेरिकल्स की, किस किस टॉपिक से आता है, तो वो भी हम आपको बता देंगे। तो चलिए आपको हम बता देते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। देखिए, सबसे पहले यहाँ पर <clears throat> सबसे पहले हम यहाँ पर बोलते चलते हैं, अभी लिख नहीं रहे हैं। देखिए, सबसे पहले यहाँ पर जो आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव तो खैर पार्ट वन में, फिर भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से ना डिस्प्लेसमेंट करंट पिछले बार डिलीटेड था, लेकिन इस बार डिस्प्लेसमेंट करंट का आंसर आने का चांसेस बहुत है। डिस्प्लेसमेंट करंट से क्वेश्चन, क्योंकि पिछले बार डिलीट था बट इस बार डिस्प्लेसमेंट करंट लिखा है। तो यहाँ पर पहला टॉपिक हम जो लिख रहे हैं आपके लिए वो है डिस्प्लेसमेंट करंट, इससे क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा। एक क्वेश्चन डिस्प्लेसमेंट करंट से, जो चैप्टर है ना, चैप्टर एट है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, उससे बता रहे हैं आपको, यानी ये चैप्टर एट का हम बता रहे हैं आपको, ठीक है, एनसीईआरटी बुक के हिसाब से चैप्टर एट। तो उसके बाद फिर एक और है आपका जो अब, अच्छा आपका जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, तो उसको रट डालिए एकदम, उससे हंड्रेड परसेंट आएगा। तीन मार्क्स का हमेशा क्वेश्चन पूछता ही पूछता है उससे कि frequency, wavelength, radio wave, microwave, infrared, gamma rays, X rays, इससे क्वेश्चन पूछता है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम आप चाहे तो यूट्यूब में भी देख सकते हैं, बहुत लोग इसके ऊपर अच्छा अच्छा वीडियो डाला हुआ है, तो इसको देख सकते हैं आप यूट्यूब, है ना। तो ये आपका चैप्टर एट के लिए हुआ। हम कुछ ही चुनिंदा टॉपिक्स लिखेंगे, ऐसे टॉपिक्स आपको सारा हम बताएँगे कि क्या है, कितना इंपॉर्टेंट है, नहीं है, वो सब सब बताएँगे, लेकिन कुछ सेलेक्टेड टॉपिक्स ही हम यहाँ पर आपके लिए लिखेंगे, ठीक है। तो इससे कंफर्म क्वेश्चन है तो इसलिए लिख दिया हम इसको। और आगे देखिए, आप कमेंट कीजिए, उससे हम आपको आंसर करेंगे। और जो एक्सपीरियंस हम आपको बता रहे हैं ना, ये मेरा थ्री ईयर्स का हाँ एक्सपीरियंस है। ये तीन साल का जो अभी रिसेंटली फिजिक्स का जो पेपर्स आ रहा है ना, थ्री इयर्स में जितना भी पेपर्स आया है फिजिक्स का अभी रिसेंटली, उसका एक्सपीरियंस हम आपको बता रहे हैं। ऐसा नहीं कि बहुत साल पुराना एक्सपीरियंस हम आपको अभी जो तीन साल में रिसेंटली जैसा पेपर्स आ रहा है उसके हिसाब से हम आपको बता रहे हैं। हाँ पता है ट्वेंटी ट्वेंटी में एग्जाम नहीं हुआ था, लेकिन सैम्पल पेपर तो आया था ना, CBSE का सिलेबस ये तो था ना, पैटर्न तो था ना, हाँ, तो इसलिए वो तीन साल का हम आपको बता रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। पिछले साल तो खैर एग्जाम हुआ ही था, उसके पिछले बार नहीं हुआ था, तो खैर उसमें भी तो सैम्पल पेपर तो था, तो वही हम बोल रहे हैं। चलिए आगे देखिए, ये आपका इसका हो गया। अब रे ऑप्टिक्स का हम आपको बता देते हैं। रे ऑप्टिक्स से रे ऑप्टिक्स वाला जो आपका पार्ट है, रे ऑप्टिक्स से क्या आता है, देखिए हम रे ऑप्टिक्स का ऐसे रे ऑप्टिक्स के लिए सब बड़ा चिंतित भी रहता है, हम इंपॉर्टेंट सिर्फ बता रहे हैं अभी यहाँ पर, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हम आपको बड़ा एकदम डिटेल में बता दे रहे हैं कि कौन कौन ऐसे टॉपिक्स हम सब बोल दे रहे हैं। रे ऑप्टिक्स में सबसे पहले मिरर फॉर्मूला कर लीजिएगा, हम तुरंत तुरंत बोलते हैं, आपको लिख लीजिएगा लिखना तो मिरर फॉर्मूला, मिरर फॉर्मूला का डेरिवेशन और मिरर फॉर्मूला से न्यूमेरिकल भी आता है। मिरर फॉर्मूला वही one by F is equals to one by V minus one U, इससे, ठीक है। उसके बाद फिर आपका सेकंड एक टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है, उसको हम यहाँ लिख देते हैं T I R, total internal reflection. इससे क्वेश्चन हमेशा CBSE पूछता है। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन तो पढ़ना ही पढ़ना है, इसका डिफिनेशन भी पूछता है कभी कभी। और इसके साथ साथ आपको जो इसका एप्लीकेशन है, जैसे ना सिलेबस में क्या लिखा है, देखिए जो देखिए ये जो हम लिख रहे हैं ना CBSE का सिलेबस से ही उठा उठा के बता रहे हैं। जैसे आपका ये जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन है ना, ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का जो एप्लीकेशन होता है ना, वो जैसे ऑप्टिकल फाइबर हो गया, ऑप्टिकल फाइबर के बाद फिर मिराज हो गया, तो ये सब प्रिज्म हो गया, तो ये सब पे पूछता है। तो टीआईआर तो पूछेगा ही पूछेगा, साथ ही साथ इसके इसमें और भी कुछ कुछ टर्म्स होता है जैसे क्रिटिकल एंगल और ये सब, तो उस पर भी पूछता है, ठीक है, उससे भी क्वेश्चन पूछता है, क्रिटिकल एंगल और ये सबसे भी पूछता है। अच्छा एक और चीज़ सुन लीजिए कि T I R, T I R आएगा तो इसमें क्या आएगा बता दिए आपको, डिफिनेशन इसका इंपॉर्टेंट है, खैर थ्योरी इंपॉर्टेंट, मतलब इसमें सिर्फ थ्योरी है, ऐसा नहीं कि इससे कोई न्यूमेरिकल आने वाला है। मिरर फॉर्मूला हम आपको बता दिए है ना। नेक्स्ट चलिए, ये दो टॉपिक बोल चुके हैं हम, इंपॉर्टेंट ये वाला कंफर्म आएगा, मिरर फॉर्मूला आए ना ये कंफर्म आएगा, ठीक है। इसका आना एकदम मतलब हंड्रेड परसेंट अनिवार्य है कि आएगा ही आएगा, कंफर्म वाला टॉपिक है ये। अच्छा इससे ना देखिए सिलेबस में ऐसे ऑप्टिकल फाइबर लिखा हुआ है, तो आपको बोलेंगे कि ऑप्टिकल फाइबर भी प्रिपेयर कर ही लीजिए, ऑप्टिकल फाइबर।
इसको प्रिपेयर कर ही लीजिए, ऑप्टिकल फाइबर, ऑप्टिकल फाइबर। तो ये एक टॉपिक हो गया इसका। अच्छा और देखिए, और इसमें लेंस मेकर फॉर्मूला हमेशा आता है, मतलब आएगा, कंफर्म आएगा, तो लेंस मेकर फॉर्मूला भी लिख लीजिए, lens maker formula, lens makers formula. अब इसका डेरिवेशन भी आ, इसका डेरिवेशन भी आता है और इसके ऊपर न्यूमेरिकल भी आता है लेंस मेकर फॉर्मूला से, ठीक है। उसके बाद फिर प्रिज्म, प्रिज्म का डेरिवेशन और प्रिज्म का जो फॉर्मूलाज है, प्रिज्म का छोटा छोटा फॉर्मूलाज का डेरिवेशन, जैसे ये फॉर्मूला आप देखे होंगे, A is equals to R one plus R two, ये फॉर्मूला आप देखे होंगे, तो इस फॉर्मूला के ऊपर, ठीक है। एक और फॉर्मूला है आपका होता है, जैसे एक मिनिमम डेविएशन का भी फॉर्मूला होता है, है मिनिमम डेविएशन आपका ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ प्रिज्म निकालने का फॉर्मूला भी होता है, तो उससे क्वेश्चन आता है, ठीक है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ प्रिज्म का फॉर्मूला क्या होता है, कमेंट कीजिए। तो, अ, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है प्रिज्म, तो प्रिज्म भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, उससे पूछता ही है हमेशा, तो हम प्रिज्म भी लिख देते हैं। तो प्रिज्म प्रिपेयर करके चल जाइएगा, प्रिज्म को प्रिपेयर करना बड़ा इंपॉर्टेंट है, प्रिज्म एकदम हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर करके जाइए, ठीक है। उसके बाद आगे देखिए, प्रिज्म के बाद, हम्म, हाँ एक और इंपॉर्टेंट, मतलब एकदम अनिवार्य टॉपिक्स हम लिख रहे हैं जो आएगा आएगा, एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप, ये एक पक्का आएगा, एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप, एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप। अब एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप तो एकदम पक्का नहीं आया क्योंकि इसके साथ साथ एक और इसका भाई भी मौजूद है यहाँ पर, एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप, इसके साथ इसका भाई भी है कंपाउंड माइक्रोस्कोप, तो ये कंपाउंड माइक्रोस्कोप भी आ सकता है, ठीक है। तो दोनों में से कोई एक आता है। अब ये नहीं कि आप, आप, आप भी ऑप्शन बना लीजिए कि एक चल जाइए, नहीं नहीं, दोनों को पढ़ के जाइए, कंपाउंड माइक्रोस्कोप, तो इन दोनों में से कोई एक कंफर्म हंड्रेड परसेंट आएगा। देखिए हम यहाँ पर जो बोर्ड में टॉपिक्स लिख रहे हैं ना यहाँ पर, तो वो टॉपिक्स कंफर्म है कि क्वेश्चन पेपर में रहेगा ही रहेगा, हंड्रेड परसेंट रहेगा, मेरे हिसाब से रहेगा हंड्रेड परसेंट, ऐसा हो नहीं सकता कि ना दे ये सब टॉपिक्स। तो इससे क्या आता है, तो इसका डेरिवेशन आता है, इसका न्यूमेरिकल आता है और इसका केसेस भी होता है। ये जो एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप और कंपाउंड माइक्रोस्कोप है, इसका केसेस है, डेरिवेशन भी है इनका और न्यूमेरिकल्स भी इनके ऊपर पूछा जाता है, ठीक है। तो ये मतलब हुआ मेरा कि इन टॉपिक्स से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। चलिए अब आगे देखिए, आगे यहाँ पर ये हो गया, बस बस इतना ही है रे ऑप्टिक्स में, खत्म। रे ऑप्टिक्स में बस इतना ही करके जाइए। और थिन ये मिरर, ये thin for, thin lenses formula होता है, उसको भी कर लीजिएगा डेरिवेशन के हिसाब से, बस इतना ही है। अच्छा आप सुनिए, एक और बात बता देते हैं, कुछ हम आपके लिए लिखे, रे ऑप्टिक्स में कंपाउंड माइक्रोस्कोप या फिर टेलीस्कोप दोनों में से कोई एक हमेशा आता है CBSE में, ये लिखा हुआ है। लेंस मेकर फॉर्मूला भी हमेशा आता है CBSE में, एज वेल एज आईसीसी में, आईसीसी के लिए भी। और लेंस मेकर का derivation and numerical, previous year से आप इसका न्यूमेरिकल्स बना सकते हैं लेंस मेकर का, ठीक है, कोई बहुत बड़ा भारी चीज़ नहीं है। अच्छा उसके बाद फिर आप T I R, T I R बड़ा इंपॉर्टेंट है, आएगा ही आएगा हंड्रेड परसेंट वो लिखे, ठीक है। तो ये आप समझ गए होंगे कौन कौन सा टॉपिक आ रहा। फोन आया किसी का शायद। हेलो हेलो, हाँ अच्छा हम आ रहे हैं, आ रहे बस थोड़ी देर में आ रहे, ठीक है, बस दस मिनट में, ठीक।
अच्छा आ रहे हैं, आ रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, तुरंत आ जा रहे हैं, तुरंत आ जा रहे हैं। उफ, हाँ देखिए गाइज आगे आगे देखिए, आगे हम आपको वेव ऑप्टिक्स, अब ये भी इसमें भी सब बड़ा मतलब एकदम ये रहता है वेव ऑप्टिक्स के लिए भी, ठीक है। तो हम वेव ऑप्टिक्स का आपको बता देते हैं चैप्टर नंबर टेन, इससे सब बड़ा मतलब एकदम तैयार रहता है वेव ऑप्टिक्स के लिए। Chapter number ten wave optics, wave optics, और वेव ऑप्टिक्स से भी हम आपको कुछ सिलेक्टेड टॉपिक बता रहे हैं जो एकदम हंड्रेड परसेंट आएगा एग्जाम में, ठीक है, पक्का आता है, तो आपको टॉपिक बता देते हैं वेव ऑप्टिक्स से। जैसे देखिए यहाँ पर wave front and type of wave front ये आप पढ़ लीजिएगा, हाइजीन्स प्रिंसिपल ये भी पढ़ लीजिएगा, कंफर्म आएगा, मतलब ये तो कंफर्म आना है, हाइजीन्स प्रिंसिपल कंफर्म आएगा, हमको ऐसा लगता है। Proof of law of reflection and refraction, जो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन होता है और जो लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन होता है उसको हम लोग प्रूफ करते हैं ना इसके हेल्प से, आपका, अ, हाइजीन्स प्रिंसिपल के हेल्प से, तो वो आएगा। तो यानी कि मान के चलिए कि हाइजीन्स प्रिंसिपल बड़ा इंपॉर्टेंट है इसमें, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं ऐसे, ये तो उतना पक्का वाला नहीं भी है हाइजीन्स प्रिंसिपल, फिर भी पढ़ लीजिएगा, मतलब हाइजीन्स प्रिंसिपल टॉपिक से क्वेश्चन तो पक्का आएगा, ऐसा नहीं है नहीं आएगा, ठीक है। तो हाइजीन्स प्रिंसिपल, उसके बाद फिर वाई डी एस सी, हाँ वाई डी एस सी देखिए हम यहाँ पर लिख दे रहे हैं। अब वाई डी एस सी से क्या आएगा, तो वाई डी एस सी से न्यूमेरिकल पक्का आएगा, गारंटी हंड्रेड परसेंट आएगा, पक्का आएगा, ठीक है। उसके बाद फिर, आ, कोहेरेंट सोर्स और ये सब का डिफिनेशन, और एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपका क्वेश्चन पेपर में डिफ्रैक्शन से रहेगा, पक्का डिफ्रैक्शन से हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन डिफ्रैक्शन से, आप, मतलब हंड्रेड परसेंट मान के चलिए कि डिफ्रैक्शन से एक क्वेश्चन रहेगा, पक्का रहेगा। डिफ्रैक्शन से एक क्वेश्चन हमेशा, हाँ, मतलब हंड्रेड परसेंट रहेगा। डिफ्रैक्शन क्या चीज़, सिंगल स्लिट, सिंगल स्लिट पढ़ लीजिएगा डिफ्रैक्शन में, मतलब एक न्यूमेरिकल आएगा उससे, मेरे हिसाब से न्यूमेरिकल या तो कोई कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछेगा, और कभी-कभी इसमें ना वेव ऑप्टिक्स में डिफरेंस भी पूछता है कि इंटरफेरेंस और डिफ्रैक्शन में क्या डिफरेंस है, इंटरफेरेंस और डिफ्रैक्शन में क्या डिफरेंस है, ये भी पूछता है। ये तीनों टॉपिक से पक्का क्वेश्चन आएगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आते हैं चैप्टर इलेवन पे, dual nature, chapter eleven dual nature of matter and radiation, dual nature of matter and radiation, हम ख्याल यहाँ पर चैप्टर इलेवन लिख दे रहे हैं, आप समझ जाइएगा। Chapter eleven dual nature of matter and radiation, देखिए इससे क्या आता है, इससे आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पूछेगा ही पूछेगा, कंफर्म पूछेगा। आइंस्टाइन्स फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन लिख दे रहे हैं, ये हंड्रेड परसेंट एग्जाम में रहेगा ही रहेगा। आइंस्टाइन्स फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन, टॉपिक्स आप लिखते भी चलिए, जो जो हम यहाँ बोर्ड में लिख रहे हैं उससे क्वेश्चन हमेशा हमेशा आता है। Einstein's photo, Einstein's photo electric equation, ये जो बोर्ड में हम टॉपिक्स लिख रहे हैं ना, ये हंड्रेड परसेंट आता है एग्जाम में, पक्का आएगा, ऐसा हो नहीं सकता ना आए, ठीक है। उसके बाद फिर फॉर्मूला सिर्फ, अच्छा ये जो चैप्टर इलेवन है इसमें कोई डेरिवेशन नहीं है, नो डेरिवेशन, कुछ भी, कोई भी डेरिवेशन, एक भी डेरिवेशन नहीं है इस चैप्टर इलेवन में, कोई डेरिवेशन का कोई बात ही नहीं है इस चैप्टर इलेवन में, ठीक है। अच्छा उसके बाद और क्या आ सकता है, इसे न्यूमेरिकल आएगा, आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन से न्यूमेरिकल आएगा ना, लिख दे रहे हैं हम यहाँ पर, इससे न्यूमेरिकल आएगा, ठीक है, न्यूमेरिकल्स आएगा इससे। अच्छा उसके बाद फिर आपका डिब्रॉगलीज वेवलेंथ पे क्वेश्चन पक्का रहेगा और एक ग्राफ आएगा, ग्राफ ये वाला देख लीजिएगा, देखिए ऐसा वाला ग्राफ आपके बुक में होगा, या तो ऐसा वाला ग्राफ आएगा है, या तो ऐसा वाला, आप कहीं भी देखिए ऐसा ग्राफ आपको भी जरूर मिल जाएगा, या तो एक ऐसा वाला ग्राफ भी रहता है कि यहाँ से तीन एक ही पॉइंट पे मिल रहा है, तो ये ग्राफ पक्का आएगा, ठीक है। ये वाला ग्राफ, ग्राफ देख लीजिएगा, ये दोनों में से कोई एक आएगा, हमेशा आता है। हाँ, और डिब्रॉगली से क्वेश्चन आएगा, डिब्रॉगलीज वेवलेंथ से, ठीक है, यहाँ लिख दे रहे, चलिए डी ब्रॉगली से तो पक्का आएगा, डिब्रॉगलीज वेवलेंथ से न्यूमेरिकल आएगा। डिब्रॉगलीज वेवलेंथ पता है ना आपको, ये फॉर्मूला होता है डिब्रॉगलीज वेवलेंथ का, lambda is equals to H by P, जहाँ पर पी को हम लोग लिखते हैं रूट अंडर टू एम के, तो इससे पक्का क्वेश्चन आएगा एक, ठीक है, डिब्रॉगलीज वेवलेंथ से हंड्रेड परसेंट एक न्यूमेरिकल आएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी एकदम। अच्छा, आगे, आगे हम आपको और इंपॉर्टेंट टॉपिक बता रहे हैं, जैसे जो आपका एटम है, तो एटम से, एटम से रदरफोर्ड मॉडल कर लीजिएगा, बोर्स मॉडल कर लीजिएगा, बोर्स मॉडल का थ्योरी लिमिटेशन, और ये जो फॉर्मूला होता है रेडियस ऑफ एटम का, रेडियस ऑफ एटम का, उसको भी कर लीजिएगा। खैर हम यहाँ पर बोर्ड में ना अब जो इम-, अ, मतलब एटम से जो कंफर्म आएगा उसको यहाँ पर लिख दे रहे हैं, ठीक है। एटम चैप्टर से जो हंड्रेड परसेंट आएगा टॉपिक उसको लिख देते हैं। चैप्टर नंबर ट्वेल्व एटम से क्या आएगा हंड्रेड परसेंट, तो इससे आएगा हंड्रेड परसेंट अगर बात किया जाए तो इससे आपका एनर्जी लेवल डायग्राम पक्का आएगा। ये फॉर्मूला से हमेशा क्वेश्चन आता ही है, lambda R R Z square one by, मतलब इससे मान के चलिए हंड्रेड परसेंट आपका पेपर में क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा। रेडबर्ग्स फॉर्मूला बोलते हैं, इससे हंड्रेड परसेंट। बाकी आपको पता है क्या क्या टॉपिक इंपॉर्टेंट है, रेडियस का आता है, बोर्स एटॉमिक मॉडल पे न्यूमेरिकल आता है, एनर्जी लेवल डायग्राम बनाने आता है, ठीक है। तो ये सब आप समझ गए ना, एटम से क्या आएगा, हाँ समझ गए होंगे। और बस इतना ही, बस इतना ही खत्म एटम। नेक्स्ट आते हैं न्यूक्लियाई पे। न्यूक्लियाई से अब हमको हटाना होगा इसको, पहले चलिए इसको हटाते हैं क्योंकि न्यूक्लियाई और अब सेमीकंडक्टर ये बच गया, ठीक है। चलिए हम्म, तो अब हम लोग आते हैं न्यूक्लियाई से क्या आएगा, ठीक है। Chapter number thirteen nuclei, chapter number thirteen nuclei, इससे क्या आएगा, तो न्यूक्लियाई से देखिए E equal to M C square जो फॉर्मूला है उससे आएगा कुछ ना कुछ, E equal to M C square से आएगा कुछ ना कुछ, चांसेस है आने का। उसके बाद फिर हाँ ये, ये जो हम यहाँ पर पक्का लिख रहे हैं, ये मास डिफेक्ट जो होता है, मास डिफेक्ट, मास डिफेक्ट जो होता है उससे क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा। इससे क्या आएगा, तो उसका न्यूमेरिकल आएगा। इसका एक बड़ा लंबा चौड़ा फॉर्मूला भी है, आप देख सकते हैं चैनल पे इसके ऊपर न्यूमेरिकल करवाया हुआ भी है। मास डिफेक्ट का, अ, न्यूक्लियाई देखिएगा ना चैप्टर में मिल जाएगा आपको, है ना, वहाँ पर प्लेज तो नहीं बनाया हुआ है लेकिन आप चैनल में जाइएगा तो आपको मिल जाएगा ये मास डिफेक्ट, इसका फॉर्मूला न्यूमेरिकल सब करवाया हुआ है। तो मास डिफेक्ट से न्यूमेरिकल पक्का आएगा एग्जाम में हंड्रेड परसेंट। एक न्यूमेरिकल इसके ऊपर CBSE हंड्रेड परसेंट देगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि न्यूमेरिकल ना आए इसके ऊपर, हंड्रेड परसेंट आएगा, हमेशा आता है, गारंटी ये सब हम बता रहे हैं आपको। बाइंडिंग एनर्जी, एक क्वेश्चन बाइंडिंग एनर्जी से रहेगा, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन जो टॉपिक है ना उससे रहेगा।
बाकी हम आपको इंपॉर्टेंट बता दे रहे हैं और क्या क्या है। बाइंडिंग एनर्जी का डिफिनेशन भी पढ़ लीजिएगा, बाइंडिंग एनर्जी क्या होता है वो भी पढ़ लीजिएगा। बाइंडिंग एनर्जी का एक ग्राफ भी होता है, ये वाला ग्राफ, ये वाला ग्राफ बाइंडिंग एनर्जी का देख लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट ये भी आएगा ग्राफ। मतलब ये ग्राफ तो नहीं हंड्रेड परसेंट नहीं बोल रहे हैं, लेकिन हाँ इससे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर। ये बाइंडिंग, यहाँ पर आयरन होता है, आयरन, आयरन का बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन सबसे ज़्यादा होता है, यूरेनियम और ये सब का कम होते जाता है फिर। तो ये वाला ग्राफ भी बड़ा जोरदार एक्सप्लेन किया हुआ है चैनल में, आप जाके देख सकते हैं। <laughs> चलिए देखिए आगे, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन पक्का आएगा उससे। न्यूक्लियर फिजन और फ्यूजन मेरे हिसाब से पक्का आएगा हंड्रेड परसेंट। जो पक्का टॉपिक है वो हम यहाँ पे लिख रहे हैं, nuclear fission and nuclear fusion पक्का आएगा इससे हंड्रेड परसेंट। जो लिख रहे हैं टॉपिक मतलब पक्का आएगा, ऐसा नहीं कि तुक्का एकदम हंड्रेड परसेंट आएगा। और इसका इसमें इससे थ्योरी आएगा, ये वाले से थ्योरी आएगा। देखिए इस चैप्टर में भी कोई ऐसा डेरिवेशन वाला पार्ट नहीं है, ठीक है, क्लियर हो गया होगा आपको, समझ गए होंगे इसमें से क्या आएगा। आगे देखिए, आगे आता है आपका सेमीकंडक्टर्स, और इस चैप्टर में भी कोई डेरिवेशन नहीं है। अब लास्ट आपका बचता है सेमीकंडक्टर्स, ठीक है, चैप्टर नंबर फोर्टीन, ये भी करवाया हो, आप जाके इसको देख सकते हैं, मेरा वीडियो सारा देख सकते हैं सेमीकंडक्टर का। सेमीकंडक्टर्स, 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 सेमीकंडक्टर से हंड्रेड परसेंट जो हम बता रहे हैं आपको एकदम हंड्रेड परसेंट वही आएगा, बता रहे। चलिए <laughs> CBSE का क्वेश्चन नहीं है भाई मेरे पास, ये सब सारा मतलब तीन साल में हमको जैसा लग रहा है उस हिसाब से बता रहे हैं। गारंटी इसलिए बोल रहे हैं मतलब गारंटी, अब देखिए क्या होता है, हाँ कुछ इधर उधर हो गया तो चलेगा, लेकिन हाँ गारंटी वाला बात तो है इसमें, हाँ गारंटी वाला बात है। एनर्जी बैंड डायग्राम हमेशा बनाने बोलता है, मतलब इससे कुछ ना कुछ क्वेश्चन जरूर पूछता है एनर्जी बैंड डायग्राम से, एनर्जी बैंड डायग्राम। और एक चीज़ और हमेशा आता है, N type and P type, अच्छा से पढ़ लीजिएगा एकदम पक्का इससे क्वेश्चन आएगा। ये सेवन मार्क्स का ना ये चैप्टर आपको पता होगा, सेवन मार्क्स का ये चैप्टर है, पता नहीं तो पता कीजिए, <laughs> पता कर लीजिए। N type and P type semiconductor hundred percent आएगा इससे question, N type P type से। डॉपिंग वोपिंग से भी आ सकता है, डॉपिंग भी इंपॉर्टेंट है। पीएन जंक्शन डायोड, मेरा एकदम गारंटी, गारंटी एकदम पीएन जंक्शन डायोड से क्वेश्चन आएगा। हम अभी वीडियो अपलोड कर चुके हैं पीएन जंक्शन डायोड का, जाके देख लीजिए, उसी वीडियो से ही कुछ ना कुछ आएगा, ठीक है, सारा कंसेप्ट कवर है उसमें पीएन जंक्शन डायोड का। तो पीएन जंक्शन डायोड से हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में रहेगा, जो छः को होने वाला है, सिक्स्थ फेब्रुअरी, सिक्स्थ, सिक्स्थ मार्च को होने वाला है ना, हाँ मार्च को होने वाला है।
ठीक है, ये सारा पार्ट टू का ही आपको बता रहे हैं। तो पीएन जंक्शन डायोड से पीएन जंक्शन हमें एकदम हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन रहेगा, डिप्लीशन लेयर और ये सबसे रिलेटेड, ठीक है। पीएन जंक्शन हो गया। रेक्टिफाई आईवी कैरेक्टरिस्टिक ग्राफ भी एक होता है, उसको भी कर लीजिएगा। फॉरवर्ड बाइसिंग रिवर्स बाइसिंग पढ़ लीजिएगा। Full wave rectifier, half wave rectifier, LED, solar cell, photodiode, खत्म, इतना ही करना है, ठीक है। बता दिया आपको क्या क्या। फिर से एक बार सेमीकंडक्टर का बोल दे रहे हैं, energy band diagram, N type semiconductor, P type semiconductor, doping, PN junction diode, IV characteristic graph, rectifier, full wave, half wave, LED, solar cell, photodiode. जितना टॉपिक बोल रहे हैं, फोटोडायोड जितना टॉपिक बोल रहे हैं उसको करके जाइए, ठीक है। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट कीजिए, आपको व्हाट्सएप में भेज देंगे जितना लिखा हुआ है। और देखिए एक इंपॉर्टेंट बात हम आपको बता देते हैं, जो तीन सैंपल पेपर सॉल्व करके नहीं जाएगा, सुन लीजिए, यहाँ पर रेक्टिफायर भी हम लिख ले रहे हैं, फुल वेव हाफ वेव, ये गारंटी वाला है, रेक्टिफायर गारंटी आएगा hundred percent, full wave rectifier half wave. जो तीन सैंपल पेपर सॉल्व करके नहीं जाएगा बोर्ड एग्जाम से पहले, उसका उसका एग्जाम बहुत खराब जाएगा। हाँ, जो तीन सैंपल पेपर सॉल्व करके नहीं जाएगा बोर्ड एग्जाम से पहले, उसका एग्जाम बहुत खराब जाएगा, बहुत खराब। क्योंकि जो क्वेश्चन पूछता है वो ऐसे ही कुछ भी फालतू नहीं पूछ रहा है, थोड़ा लॉजिक रहता है उसमें। तो इसीलिए जो तीन सैंपल पेपर सॉल्व करके नहीं जाएगा, दो गया तो तब भी खराब ही जाएगा एग्जाम, दो पे भी, क्योंकि तीन अगर जो सॉल्व करके गया मतलब उसका ऐसे ही सिलेबस कंप्लीट हो गया। और जो सैंपल पेपर तीन सॉल्व नहीं किया, कुछ भी, कोई भी सैंपल पेपर तीन, अभी जो आया अपडेटेड का तीन सैंपल पेपर जो सॉल्व करेगा उसी को मार्क्स आएगा, नहीं तो पागल हो जाएगा। फिर वो थर्टीज़ में आएगा, थर्टी मार्क्स आएगा, फिर आपका प्रैक्टिकल जोड़ के वही साठ मार्क्स पहुंचेगा, बहुत गंदा मार्क्स आएगा। लेकिन अगर आप सॉल्व करें तो हो सकता है कि आपका बहुत अच्छा नाइन्टीज़ में मार्क्स आ जाए। तो इसलिए आपको सैंपल पेपर सॉल्व करना बहुत इंपॉर्टेंट है। <laughs> ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो हेल्पफुल होगा। अगर आपको पार्ट वन का भी चाहिए तो आप कमेंट करके बताइए, और थोड़ा शेयर कीजिए यार वीडियो, ताकि बाकी लोग को भी पता चले, मतलब हेल्प हो जाए जो लोग कुछ नहीं पढ़ा है, है ना। बस बस। और बाकी आप मेरे से कांटेक्ट अभी हो सकता है, क्योंकि अभी, अभी हम थोड़ा सा मतलब है मेरे पास टाइम, तो अगर आपको चाहिए, अगर हेल्प कोई चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। चलिए गाइस, तो हम लोग मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। अभी सेमीकंडक्टर का ऐसे हम लेक्चर्स अपलोड कर रहे हैं, तो आप सेमीकंडक्टर को देख सकते हैं ना, अभी चैनल पर रिसेंटली अपलोड हो रहा है, अभी हम पढ़ा रहे हैं सेमीकंडक्टर, ठीक है। Okay, thank you guys, thank you, thank you.